नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का inkhabar पर। Uttar Pradesh के बदायूं में ट्यूशन पढ़ाने के बहाने LLB छात्रा को शादी का झांसा देकर प्रेम जाल में फंसा लेने और उससे रेप का सनसनीखेज मामला सामने आया है, जो कि शिक्षक और छात्रा के रिश्तों को शर्मसार कर देने वाला है। बता दें कि आरोपी मदरसा शिक्षक है और जमात ए इस्लामी की छात्र संगठन स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन का पदाधिकारी है। पीड़ित छात्रा एसएसपी से मिलने सोमवार को उनके कार्यालय पहुंची, जहां आरोपी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई। वहीं एसएसपी ने संबंधित थाना पुलिस को मुकदमा दर्ज करने के आदेश दिए। दरअसल पूरा मामला आलापुर थाना इलाके के ककराला का है। यहां की रहने वाली LLB की एक छात्रा को मदरसा शिक्षक ट्यूशन पढ़ाने के बहाने मदरसे में बुलाता था और शादी का झांसा देकर उसे प्रेम जाल में फंसा लिया। पीड़िता का आरोप है कि आरोपी ने कई बार उसका रेप किया और अब शादी से भी मुकर रहा है। आरोपी के भाई मन्नान, हन्नान, फुरकान और सुभान, जो जमायत उलेमा हिंद के पदाधिकारी हैं, पीड़ितों को धमका रहे हैं और फैसला करने को पैसे का लालच दे रहे हैं। वहीं पीड़िता का कहना है कि इज्जत की कीमत नहीं होती, इसलिए आरोपियों पर सख्त कार्रवाई होना ही चाहिए। वहीं इस मामले में पुलिस के आला अफसरों का कहना है कि मामला गंभीर है, थाना पुलिस को निर्देश दिया गया है कि मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई करें। पीड़िता पेश हुई थी और उसने शिकायती पत्र दिया है। पीड़िता का आरोप है कि आरोपी मदरसा शिक्षक है और स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन का पदाधिकारी है। उसका भाई जमात इस्लामी का पदाधिकारी है। उसके साथ शादी का झांसा देकर दुष्कर्म किया गया है। प्रार्थना पत्र थाने को भेज दिया गया है। वहीं अब इस मामले में हिंदूवादी संगठन भी मैदान में आ गए हैं और मामले में कार्रवाई न होने पर आंदोलन की चेतावनी दे रहे हैं। उनका कहना है कि मदरसों में यही सब होता है, अगर कार्रवाई नहीं हुई तो आंदोलन किया जाएगा। जरा अभी सुनिए कि पुलिस विभाग ने क्या कुछ जानकारी दी।
देखिए, आज पुलिस ऑफिस में जन सुनवाई के दौरान एक महिला जो ककराला की रहने वाली हैं, वो आई थी और उन्होंने एक प्रार्थना पत्र दिया है, जिसमें उनके द्वारा कहा गया है कि एक शिक्षक ने उनके साथ शादी का वादा करके शारीरिक संबंध बनाए और अभी शादी से वो मना कर रहा है। इस संबंध में उनके प्रार्थना पत्र को थाने के लिए एंडोर्स कर दिया गया है, थाना प्रभारी से बात कर ली गई है और इस संबंध में अभियोग पंजीकृत कर आगे की कार्रवाई की जाएगी।